तो कैसे है दोस्तों अभी आली में 2024 के आगामी लोकसभा चुनाओं के लिए बीजेपी ने अपनी पाँचवी 111 कैंडिडेट्स की लिस्ट को पब्लिश किया था जहां कलकत्ता आई कोट के फॉर्मर जस्टिस अभीजीत गगोपाद्याई, बिजनसमेन नविन जिंदल, फिर यूपी के मेरट से फेमस रामायन टीवी सीरीज की आन स्क्रीन अवतार अरून गोविल जी और इमाचल प्रदेश की मंडी कॉंस्टिटिएंसी से एक कि हम हमारे प्रदान मंतरी जी के अच्छे कर्मों से, उनके परिश्रम से, उनके नाम से, उनके बल से हम चीते के लेकिन दोस्तों क्या कभी आपने सोचा है कि आखिरकार ये बॉलिवूड की मशूर सेलिब्रिटी या पिछले कई सालों से राजनीती में क्यों एंटर हो रही है उपर से ये सभी पॉलिटिकल पार्टी या भी इन सितारों को अपने दल में शामिल करने के लिए एडी चोटी का जोर लगा देते हैं तो आज इस मुद्दे के बारे में बात करना इसलिए और भी ज़्यादा इंपोर्टन्ट हो जाता है ताकि लोग इस आने वाले इलेक्शन में किसी भी एक व्यक्ती के डायाट फैन या फिर अंदभक्तों की तरह नहीं बलकि जिस आदमी को लोगों के कामों की चिंता है जो भारती राजनिती को जानता है समझता है उस इंसान को वोट दे सके सो आजिए आज के इस विजिल में इन सितारों की राजनिती को समझने की कोशिश करता है दोस्तों आज पुरी दुनिया में इन सेलिब्रिटीस के राजनिती का प्रभाव जिसे एक सेलिब्रिटी पॉलिटिक्स या फिर पॉलिटिकल स्टार पावर भी कहा जाता है वो कोई नई बात नहीं है आज हम सब लोग ये बात जानता है कि इन मशूर सितारों का एक स्टार्डम होता है एक फेन बेज होता है जिसके पीछे लोग इनके दिवाने होते हैं और यहां पर इसी पर्टिकुलर चीज का फाइदा ये सभी पॉलिटिकल पाटी या उठाती है अब इस मुद्धे को और भी जदा क्लैरिफाइ करने के लिए मैं यहां पर आपको तीन पॉइंट ओफ यू से इस बात को समझाता हूँ जिसमें सबसे पहला पॉइंट आता है इन सितारों के स्टार्डम का यूज अब यहां पर मैंने पहले बताया ठीक वैसे ही इन हिरो हिरो इन्स का एक स्टार्डम होता है एक फैन बेज होता है यहां तक कि हमारे भारत में एक भगवान और भक्त के रिष्टे की तरह ही इन सेलिब्रिटीज और उनके फैन्स के रिष्टे को माना जाता है तो इनके पास पहले से ही एक बहुत बड़े लोगों के समूझ का समर्थन होने की वजह से एक साइड जिस चुनाओ के दौरानेक उमीदवार को अपनी कॉंस्टेटिएंसी के लोगों को अपनी तरफ करने में उनको मनाने में उनको इंफ्लूएंस करने में उस पर्टिकुलर नेता और उनकी पार्टी को जहांपर करोडो रुपे का प्रचार करना पड़ता है वहीं दूसरी और इन नेताओं की बज़ा ये सभी पॉलिटिकल पार्टी या इन सितारों को चुनाओ लड़ने के लिए खड़ा करती है हा लेकिन वो अलग बात है कि इन सबको राजनिती का चू तक पता नहीं होता है लेकिन फिर भी ये लोग MP और MLA बन जाते हैं और अगर यहाँ पर कोई सूपरस्टार दोस्तो अपने स्टाडम की वज़े से इन पॉलिटिकल पार्टीयों के प्रेम या फिर पैसों की भाशा को ना माने तो फिर इन लोगों को दूसरे point of view compulsion threat यानि की डरा धमका कर किसी भी राजनितीक पार्टी के समर्थन की यहाँ पर कोशिशे की जाती है इसी का ही दोस्तो एक मशूर एक्जम्पल है इंदीरा गांधी की emergency जब उस आपातकाल के दोरान पूरा विपक्ष नजर बंध था तब उस टाइम पर कुछ मशूर अस्तियों ने कॉंग्रेस के rules and regulations का पालन करने से साफ इंकार कर दिया था जिसके चलते दोस्तो दूसरे ही दिन इन सभी मशूर अस्तियों के गर पर income tax की raid पड़ी थी और अब यहाँ पर दोस्तो इन दोनों point of view से तो 99% celebrity या राजनिती में आने के लिए मान जाती है और जब यह लोग किसी भी political party का प्रतिनिदित्व करते हुए चुनाव लड़ने के लिए तयार हो जाते है तो फिर यहाँ पर तीसरा और सबसे बड़ा point of view आता है voters का soft mind wash अब दोस्तो यह एक simple सा mindset है कि आज के टाइम में जो भी व्यक्ति किसी मशूर celebrity को follow करता है तो but obviously लोगों का इन stars के प्रती एक विश्वास एक बरोसा होता है लोग उनकी lifestyle से काफी ज्यादा influence होते है और इसलिए लोगों को लगता है कि यह star अगर हमारे इलाके में MLA के तोर पर चुने गए तो फिर यह जनता के लिए बहुत ही अच्छा काम करेंगे और कुछ लोग तो दोस्तों इन सितारों से इस हद के influence हो जाता है कि इनके साथ ये लोग अपनी photo या फिर selfie को खिचवाने के लिए इनकी constituency से इनको vote दे कर आ जाता है और इन सभी मुद्दों से ऐसा नहीं है कि आज तक जिस भी celebrity ने राजनिती में कदम रखा है उनको राजनिती की समझ नहीं थी या फिर ये लोग सिर्फ और सिर्फ अपने मजे के लिए इसमें आये थे लेकिन आज दोस्तों ground reality तो यही है कि ये सभी political party या इन सभी मशूर अस्तियों का एक object की तरह सिर्फ और सिर्फ इन चुनावी प्रचार में ही इस्तमाल करती है और ऐसे तो न जाने देरो examples आपको सिर्फ इंडिया में ही नहीं बलकि all our world में देखने को मिलेंगे जहां पर इन सभी फिल्मी जगत के स्टार्स का यूज एक राजनितिक गेम के तोर पर किया जाता है एक आस्टेलियाई अमेरिकी बाडी बिल्डर और फिल्मी स्टार एरनोल्ड श्वाजनेगर फिर एक इस्रेली मशूर टेलिविजन होस्ट यायर लैपिड और यहां तक की अमेरिका के फॉर्मर प्रेसिडंट डोनाल ट्रम्प भी राजनिति और राश्टपती बनने से पहले एक मशूर टेलिविजन व्यक्तित्व थे जो आए दिन राजनिति पर चर्चा करने के लिए फोक्स निउस पर दिखाए पड़ते थे मगर दोस्तो आज हमारे देश में इन सितारों के राजनिति की कहानिया बहुत सारी है इनफेक्ट आज के टाइम में आप लोग पैन इंडिया यानि की साउथ के कहीं सारे सूपर स्टार्स को एक एक एक्टिव पॉलिटिशन के तौर पर काम करते हुए देखोगे और रियालिटी में भी दोस्तो आज ये सभी लोग जनता के लिए काम करता है यहां तक की उनके लिए प्रोटेस्ट भी करता है लेकिन जब इस राजनिती में बात आती है बॉलिवूड की तो यहां पर सारा का सारा मामला गुड़ गोबर हो जाता है मतलब की आप लोग खुद इन सेलिब्रिटी के चुनावी प्रसार के इन स्लोगन्स को देखिये जहां पे एक सेलिब्रिटी का इलेक्शन स्लोगन था की आप मुझे वोट दो और मैं आपको रॉयल एंफिल्ड की सवारी कराऊंगी फिर दूसरे का था की मेरे लिए आप लोग वोट करिये क्योंकि मैं एक छेल छबी लोग गुजराती हूँ फिर एक तीसरे का था की मेरा तो एक ही मंत्र है जिंदगी जंडवा फिर भी गमंडवा तो इस तरीके के स्लोगन से तो ये लोग सिर्फ चुनावी प्रचार करते हैं लेकिन दोस्तों बॉलिवूड की राजनिती की दास्तान की शुरुवात 1960 के दशक से ही हो चुकी थी जब इंदी सिनेमा के पितामा कहे जाने वाले पृत्विराज कपूर राज्य सभा के पहले स्टार MLA बने थे और फिर यहां से दोस्तों इसके बाद राजेश खणना किशोर कुमार और शत्रुगन सिना जैसे एक के बाद एक बॉलिवूड सितारों ने राजनिती में अपनी किसमत को आजमाया था जिन में से कुछ को राजनिती का ये दलदल खूब भाया और कुछ को इसने आदे मुह गिराया यहां तक कि सदी के महानायक अमिता बच्चन ने भी एक बारी बहुमती से चुनाओ को जीता था लेकिन इसके बाद के कुछी महिनों में इन्होंने अपने पच से इस्तिफा दे दिया दरसल इन सबी फिल्मी स्टार्स को लेकर राजनिती में सबसे बड़ी दिक्कत ये थी कि चलो ये सबी लोग एक बारी के लिए जनता के सपोर्ट को आसिल करके MP और MLA बन भी जाते हैं लेकिन इसके बाद दोस्तो राजनिती में इन रेक अभीनेताओं का इन्वोल्मेंट ना के बराबर होता है वो चाहे फिर एक विपक्ष के तौर पर सरकार से सवाल पुछना हो या फिर कोई मुद्दे को लेकर लोग सभा या विदान सभा में चर्चा करना हो या फिर दोस्तो अपनी कॉंस्टिटिवेंसी के कामों की निगरानी हो इन सभी तरीकों की चीजों में एक MP या फिर MLA बनने के बाद इन अभीनेताओं की जो responsibility होती है उन में से एक भी तरीके का काम ये लोग नहीं करता है और इसलिए दोस्तो आज तक की भारत की पुरी राजनिती में शामिल होने वाले इन सभी celebrities में से केवल एक सुनिल दत साहिब जो की संजेदत के पिता जी थे सिर्फ इनों ने ही अपने स्ट्राडम को समाज के लोगों के सेवा के कारियों पर हावी नहीं होने दिया और आखिर तक दोस्तो इनों ने अपने वोटर्स के लिए काम करते हुए कैबिनेट का पद संभाला था तो यहाँ पर आप लोग फर्क साफ देख रहे हो कि एक साइड पर आज ऐसी सेलिब्रिटी या मौजूद है जो सिर्फ और सिर्फ एक दिखावे या फिर कोई भी एक्स वाईजेर रिजन्स की वज़े से चुनाओ लड़के राजनीती में एंटर होते है लेकिन इसके बाद ये लोग अपने पूरे कारियकाल के दौरान राज्ये सबा या विदान सबा में किसी मुद्दे पर दो मिनिट के लिए बात करना तो छोड़ो बलकी इन लोगों की एसेंबली में अटेंडनसी 15 प्रतिशत से कम होती है अरे यहां तक के रिपोर्टर्स के प्रेस मीट में जब अभीनेता से राजनेता बने कुछ 3-4 लोगों को इन प्रेस रिपोर्टर्न में कुछ सवाल पूछे तो उन में से कुछ का ऐसा मानना था कि भूटान पहले भारत का इससा था कहियों को हमारे देश के पहले प्रेसिडंट का नाम तक नहीं पता था हमारा राश्टरगीत किसने लिखा है वो बात भी पता नहीं थी अरे यहां तक की कुछ अभी नेताओं को तो जिस पाटी से वो लोग बिलॉंग करता है उस पार्टी के बारे में भी कुछ नहीं पता था सो आप लोग खुद सोचिए कि क्या ये लोग सच में जनता के लिए काम करते होंगे और मैं यहाँ पर किसी भी आदमी को क्रिटीसाइज नहीं कर रहा जैसे हमारे आथ की पांचों उंगलिया एक जैसी नहीं है वैसे इन सेलिब्रिटी से राजनेता बने हुए इन सभी लोगों में कुछ सुनिलदत साहिब जैसे भी राजनेता थे जिनोंने सच में अपने समाच के लिए एक बहुत बहतर काम किया था जो की काबिले तारिफ भी है मगर मैं यहाँ पर आप लोगों से सिर्फ एक क्वेशन पूछता हूँ कि क्या आप लोगी सानी वाले चुनाओं में एक ऐसे नेता को वोट देंगे जिनकी सिर्फ और सिर्फ एक लाइफ स्टैल से आप लोग इंफ्लूएंस हो जिनकी एक्टिंग के आप लोग दिवाने हो मगर इन सूपर स्टार्स को आपकी कॉंस्टिट्यूएंसी में काम करने में कोई दिल्चस्पी नहीं है और ठीक यहीं दूसरी और आपके सामने एक ऐसा नेता मौजूद है जो सही माहिनों में जनता के कामों को समझते हैं उनके लिए काम करता है सो यहाँ पर इन दोनों नेताओं में से आप लोग किसको चूज करोगे मुझे कॉमेंस में बताना जरूर और यहाँ पर इन सभी सेलिब्रिटियों से भी ज़्यादा इनकी फिल्मों का जो आजकल एक पॉलिटिकल पॉइंट ओफ यू से मिस्यूज हो रहा है वो चाहे फिर एक धर्म या फिर जाती के नाम पर ही क्यों न हो मगर इन फिल्मों की राजनिती को भी आप सभी लोगों को इस विजियूल के पार्ट टू के तौर पर समझना है तो वो भी मुझे कॉमेंट्स में बताना जरूर लेकिन तब तक के लिए मिलता है अगले विजियूल में गुडबाई